नवस्कार कारकम में मेरे साथ उपस्तित गुजरात के राजबाल आचारे स्री देवरत जी भारत सरकार में मेरे साथ ही भायरमेश जी गुजरात के मुख्यमंतरी विजे रुपानी जी गुजरात के शिक्षा मंतरी स्थिमान पुपेंदर सिंग जी UGC के चैर्मेन प्रफिसर डिपी सिंग जी बाबसाब आमबेड कर ओपन उनिवर्सिटी की वाई चांसलर प्रफिसर अमी उपाद्य है जी Association of Indian University AIU के प्रेज़न प्रफिसर तेज पताब जी सभी उपस्तित महानुभाव और साथियों आज जब देश आज हादि कामरुत महोत्सव मना रहा है तो उसी काल फेन में बाबसाब आमबेड कर की जन्म जन्ति का आउसर हमें उस महान यग्य से भी जोडता है और भविश की प्रेज़ना से भी जोडता है मैं कृतक जिराष्ट की तरफ से सभी देशवाश्यों की तरफ से बाबा साहिब को आधर पुरुबग सद्धान जले अर्पित करता हूं साथियों आजहादी के लड़ाइब हैं हमारे लाखों करोडों स्वाधेंता से नानियों ने समरस समावे सी भारत का सपना देखा था उन सपनों को पूरा करने की शुरुवात बाबा साहम ने देश को सम्मिधान के देखर के की थे आज उसी सम्मिधान पर चल कर भारत एक नया भविश गड़ रहा है सभलता के नए आयाम हासिल कर रहा है साथियों आज इस पवित्र दिन Association of Union University के वाई चांचलर्स की 95th मीटिंग भी हो रही है बाबा साहब अंबेड कर ओपन उनिवर्सिटी में बाबा साहब सम्मरस्ता चैर की स्थापना की गोश्णा भी हुई है अभी बाबा साहब के जीवन पर उनके विचारों पर आदर्शों पर भाई किशोर मक्वाना जी की चार पुस्तकों का लोकारपण भी हुआ है मैं इन प्रयासों से जुड़े सभी महनुभावों को बधाई देता हूं साथियों भारत दुनिया में मधरब डेमोक्रेसी का गर्व अनुभाव करता है डेमोक्रेसी हमारी स्रभ्यता हमारे तौर तरीकों का एक प्रकारचे हमारी जीवन पध्यती का एक महज हिस्सा रहा है आज़ादी के बाद का भारत अपनी उसी लोक्तंत्रिक विरासत को मजबूत करके आगे भड़े बाबा साहब ने इसका एक मजबूत आधार देश को दिया बाबा साहब को अब हम पढ़ते हैं समझते हैं तो हमें एसास होता है कि वो एक यूनिवर्सल वीजन के व्यक्ति थे स्री किशोर मकवानी जी की किताब में बाबा साहब के इस वीजन के स्पष्ठ दर्शन होते हैं उनकी एक पुस्तक बाबा साहब के जीवन दर्शन से परिचित कराती हैं दूसरी किताब उनके व्यक्ति दर्शन पर केंदरित हैं इसी तरह तीशरी किताब में बाबा साहब का राष्ठ दर्शन अमारे सामने आता है और चोथ ही किताब में उनके आयाम दर्शन को देश वाच्छों तक ले जाएगी। ये चारों दर्शन अपने आप में किसी आधुनिक सास्तर से कम नहीं है। मैं चाहूंगा कि देश के विश्व विद्यालव में, कॉलेजों में, हमारी नई पीड़ी, जादा से जादा इन पुस्तकों को और ऐसे तई पुस्तकों को भी पढ़ें। समरत समाज की बात हो, दलीत बंचीत समाज के अधिकारों की चिंता हो, महलाओं के उत्थान और योगदान का प्रश्ण हो, शिक्षा और विश्व कर उत्च शिक्षा पर बाबा साप का वीजन हो, इन सभी आयमों से देश के युवाओं को बाबा साप को जानने समझने का आउसर मिलेगा, साथियों, डॉक्टर आमबेड कर कहते थे, मेरे तीन उपास्य देवता है, ज्यान, स्वाविमान और शील, यानि नौलेज, सेल्फ रिस्पेक्ट और पॉलाइटनेज, जब नौलेज आती है, तबी सेल्फ रिस्पेक्ट भी बढ़ती है, सेल्फ रिस्पेक्ट से व्यक्ति अपने अधिकार, अपने राइट्स के लिए एवेर होता है, और इक्वल राइट्स से ही समाज में सम्रस्ता आती हैं और देश प्रगति करता हैं, हम सभी बाबा साब के जीवन संगर्स से परिचीत हैं, इतने संगर्सों के बाद भी बाबा साब जिस उंचाई पर पहुँचे, वो हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है, बाबा साब आमबेड कर हमें जो मार दिखा कर गए हैं, उस पर देश निरंतर चलें, इसकी जिम्मेदारी हमारी सिक्षा विवस्ता पर, हमारे विश्व विध्यानों पर हमेशा रही हैं, और जब प्रश्ण एक राष्ट के रुप में साजा लक्षों का हो, साजा प्रयासों का हो, तो सामोही प्रयास ही सिद्धी का माध्यम बनते हैं, इसलिए मैं समझता हूँ, इसमें Association of Indian Universities की भूमी का महत्वपुन हो जाती है, AIU के पास तो डॉक्टर सर्वपली राधा कृष्ण जी, डॉक्टर शामा प्रशाद मुखत जी, सिर्मती हांसा महता जी, डॉक्टर जाकीर हुसें जी, जैसे बिद्वानों की भी एक बहुत बड़ी लंबी बिरासत है, डॉक्टर राधा कृष्ण जी कहते थे, the end product of education would be a free, creative man who can battle against historical circumstances and adversities of nature. ताथ पर यह यह, कि सिक्षा को वो, और शिक्षा वो हो, जो व्यक्ति को मुक्त करें, वो खुल कर सोचे, नई सोच के साथ नया निर्मान करें. उनका मानना था, कि हमें अपना education management, पूरे world को एक unit मान कर विक्सित करना चाहिए. लेकिन साथ ही, वो education के Indian character पर भारतिये चरित्र पर भी उतना ही बल देते थे. आज के global scenario में, ये बात और भी महत्वपुन हो जाती है, अभी यहाँ पर नई राष्टिय शिक्षा निती और उसके implementation plan पर special issues रिलिज किये गए हैं. ये issues इस बात के detailed documents हैं, कि national education policy एक futuristic policy है, global parameters की policy है, आप सभी विद्वजन national education policy की बारिकियों से परिचीत हैं. डॉक्टर राधा कृष्ण जी ने education के जिन परपज की बात कही थी, वही इस policy के core में दिखता है. मुझे बताया गया है, कि इस बार आपने seminar की theme वो भी यही रखी है, implementing national education policy 2020 to transform higher education in India. इसके लिए आप सब बधाई के पात रहें, मैं NEP को लेकर लगातार विशे सग्यों से चर्चा करता रहा हूँ. National education policy जीतनी practical है, उतनी ही practical इसका implementation भी है. साथियों, आपने अपना पूरा जीवन, शिक्षा को ही समर्पित किया है. आप सब भली भाती जानते हैं, कि हर student का अपना एक सामर्थ होता है, शम्ता होती है. इनी शम्ताओं के आधार पर, students और teachers के सामने तीन सवाल भी होते हैं. पहला, वो क्या कर सकते हैं, दूसरा, अगर उन्हें सिखाया जाए, तो वो क्या कर सकते हैं, और तीसरा, वो क्या करना चाहते हैं. एक student क्या कर सकता है, यह उसकी inner strength है, लेकिन अगर हम उनकी inner strength के साथ उन्हें institutional strength दे दें, तो उसमें उनका विकास व्यापक हो जाता है. इस combination से हमारे युवा वो कर सकते हैं, जो वो करना चाहते हैं. इसलिए आज देश का खास जो skill development को लेकर है, आज जैसे जैसे देश आत्मनिर्भर भारत अभ्यान को लेकर आगे बढ़ रहा है, स्किल्ड युवाओं की भूमी का और उनकी दिमान भी बढ़ती जा रही है. साथियों, डॉक्टर शामा प्रसाज मुखर जी ने स्किल्ड की इसी ताकत को देखते हुए, देश को पहले सिक्षन सहुस्थानों और उड्योगों के collaboration पर बहुत जोर दिया था. आज तो देश के पास और भी असिम अवसर हैं, और भी आधनिक दोर के नए नए उद्योग हैं. आज दुनिया में भारत फ्यूचर सेंटर के रूप में देखा जा रहा है. इन जरुनतों को पूरा करने के लिए देश लगातार बड़े कदम भी उठा रहा है. देश के तीन बड़े शहरों में इंडियन इंस्टिटूर्ट अब स्किल्स की स्थापना की जा रही हैं. कुछ महिने पहले दिसंबर में ही इंडियन इंस्टिटूर्ट अब स्किल्स मुंबई में पहला बैज भी शुरू हो गया है. नेश कौम के साथ भी 2018 में फ्यूचर स्किल्स इनिशेटिव शुरू किया है. ये इनिशेटिव 10 इमर्जिंग टेक्नोलोजीज में डेड़ सो से जादा स्किल्स सैट्स की ट्रेनिंग देता है. साथियों, नई राष्ट्रिय सिक्षा नीती में, NETF का भी प्रावधान है, जो सिक्षा में टेक्नोलोजी के जादा से जादा इस्तमाल पर जोड़ देता है. हम यह चाहते हैं कि सारी उनिवर्सिटीज मल्टी डिस्सिप्लिनरी बने हैं, हम स्टूडेंस को फ्लेक्सिबिलिटी देरा चाहते हैं, जैसे Easy Entry Exit और Academic Bank of Credit बना कर आसानी से कहीं भी कोर्ष पुरा करना, इन सभी लक्षों को प्राप्त करने के लिए देश की हर उनिवर्सिटी को साथ मिलकर एक दूसरे से तानमेल बिठा कर काम करना ही होगा. इस पर आप सभी Vice Chancellors को विशेश ध्यान देना होगा, देश में जो नई-नई संभावनाए हैं, जिन जिने छेत्रों में हम संभावनाए पैदा कर सकते हैं, उनके लिए एक बड़ा Skill Pool हमारी उनिवर्सिटी में भी तैयार होगा. आप सभी से आग रहें कि इस दिशा में और तेजी से काम हो, एक तैय समय के भीतर उस काम को समाप्त किया जाए. साथियों, बाबा साब आमबेड करके कदमों पर चलते हुए, देश तेजी से घरीब, दलीद, पीडीद, शोशित, बंचीद, सभी के जीवन में बड़लाव ला रहा है. बाबा साब ने समान अवसरों की बात की थी, समान अधिकारों की बात की थी, आज देश जंदन खातों के जरिये हर व्यक्ति का आर्थिक समाविस कर रहा है, डिबीटी के जरिये गरिब का पैसा सीधा उसके खाते में पहुँच रहा है, Digital Economy के लिए जिस भीम UPI को शुरू किया गया था आज वो गरीब के बहुत बड़ी ताकत बना है DBT के जरिये गरीब का पैसा सीधा उसके खाते में पहुँच रहा है आज हर गरीब को घर मिल रहा है मुप्त बिजली कनेक्शन मिल रहा है जब उसी प्रकार से जल जीवन मिशन के तहट गाउं में भी साप पानी पहुचाने का एक भरपूर मिशन मोड़ में काम हो रहा है कोरोना का संकर आया तो भी देश गरीब मद्दूर के लिए सबसे पहले खड़ा हुआ दुनिया के सबसे बड़े वेक्सिनेशन प्रोग्राम में भी गरीब अमीर के आधार पर कोई भेदभाव नहीं है कोई अंतर नहीं है यही तो बाबा साब का रास्ता है यही तो उनके आधर्स है साथ यो बाबा साब हमेशा महिला ससक्तिकरन पर बल देते थे और इस दिशा में उन्होंने अनेक प्रयास किये उनके इसी वीजन पर चलते हुए देश आज अपनी बेटियों को नए नए अवसर दे रहा है गर और स्कुल में 144 से लेकर सेना में युद्धत विमान युद्धत की भुमिकाओं तक देश की हर पालिसिक के केंदर में आज महिला हैं इसी तरह बाबा साहब के जीवन संदेश को जन जन तक पहुँचाने के लिए ही आज देश काम कर रहा है बाबा साहब से जुड़े स्थानों को पंच तिर्थ के रूप में विक्सित किया जा रहा है कुछ साल पहले मुझे डॉक्टर अम्बेड कर इंटरनेस्टन सेंटर के लोकारपण का हुशन मिला था आज ये सेंटर सामाजी गार्थिक विशव पर बाबा साहब के जीवन पर रिसर्च के कैंदर के रूप में उभर रहा है सातियो आज हम आज आजिके 75 साल के करीब हैं और अगले 25 सालों के लक्ष हमारे सामने हैं देश का ये भविश, भविश के लक्ष और सफलता हैं हमारी युवाओं में से जुड़े हुए हैं हमारी युवाओं ही इन संकल्पों को पूरा करेगे हैं हमें देश के युवाओं को वो उनकी समर्थ के हिसाब से अफसर देने हैं मुझे पुरा भरोसा है कि हम सब के ये सामुहिक संकल्प हमारे सिक्षा जगत के ये जागरत प्रयास नए भारत के इस सपने को जरू पुरा करेंगे हमारे ये प्रयास ये परिश्रम ही बाबा साब के चरणों में हमारी सत्धान्जली होगी इनी शुबकामनाओं के साथ मैं फिर एक बार आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ नवरात्री की शुबकामनाई देता हूँ आज बाबा सावा मेड़ करके जन्म जहनती पर विशेश रुप्स सुभकामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद